तो चलिए, आज मैं आपको दिखाती हूँ एक बहुत ही बहतरीन 3VH के प्लैट जो आपके बज़र में बिलकुल फिट बैटने वाल है एक ऐसा फ्लैट जो आपको मिलेगा डिली जिसे प्राइम लोकेशन पर बहुत सारी फसलिटी इसके साथ और यह घर लेना आपके लिए और जादा आसान हो जाएगा पता ही कैसे तो इस फ्लैट के पूरी वीडियो देखने के लिए आपको बने रहना पड़ेगा मेरे साथ वीडियो के एंड तक तो चलिए देखते हैं यह ब्यूटिफू सा 3VH के फ्लैट जो आपके बज़र में बिलकुल फिट बैठता है तो हलो एन वेलकुम एवरिवन आप सभी का स्वागत है और फिर से आपके खुद के चैनल होम सोर सेल में और मैं शिल्पि शिर्वास्तव आज आपके लिए लेकर आई हूँ नब्बे गज में बना 3VH के फ्लैट जी हाँ इस बिल्डिंग में आपको दो गेट मिल जाते हैं बैक साइड और फ्रेड साइड जी हाँ आपको दोनों साइड अच्छी चौरी डोड मिल जाती है एक तरफ तरफ आपको कम से कम एट्रेस 20 स्वीट की चौरी डोड तो मिल ही जाती है देन उसके बाद मैं आपको बता मिलेगी walking distance पे और metro station की connectivity सिर्फ और सिर्फ 900 meter के distance पे आपको मिलने वाली है सबसे amazing बात तो यही है कि आपको metro station की connectivity इतने पास में मिल रही है और क्या ही चाहिए और उसके साथ-साथ हम आपको ये घर up to 90% तक की finance की facility पे देते है तो इसके लिए आप ready हो जाईए आपको मिलन मिलने वाला है बहुत थी असान से असान किस्तों पर ये फ्लाइट और के साथ-साथ-साथ-साथ बहुत ही amazing चीजे भी आपको इस building मिल जाएगी एक फ्लोर पे चार यूनिट मिल रहा है तो आपको यहां पर और सारे options मिलने वाले हैं तो चलिए सबसे पहले हम देखते हैं इस building का front elevation आपकी parking देन उसके बाद ये beautiful सा 3BH के फ्लाइट VEG आपकी आपकी आपकीजेट टेमागी आपकीजेट लुवरी जापकीजेट लुवरी आपकीजेट तो यह आपका अरियर हैने वाला है जिसके आप देख रहे हैं। स्पेशियस है काफी ज्यादा यहां आपको ब्यूटिफुल टाइल्स का काम देखने को मिलेगा जो कि बहुत ही अच्छी कलर कॉपनीशन और पैटर्न के साथ है। यह आपको सोफा सेट मिल जाता है जो कि आपको यह स्थीटों सोफासेट मिल रहा है के साथ और सेटरेकर क्लार की बहुत ह्य खुबशुरत है और इस फ्लाट से़ बहुत है ज्यादा चालर मैच करकी यह चीज़ें रखी गई है। अगर में बात करो फ्रंट वाल की तो यहां डिजाइनर सरमायका का मैं किया गया है बहुत ही amazing और beautiful सा वर्क आपको यह वुडन का देखने को मिले है इस साइट के फ्रंट वॉल की बात करो तो यह आपको मिलेगा वह जो आप वाई इंग देख रहे हैं वो आपके split AC की है तो यहां मिल गया आपको space आपके AC का देन उसके बाद इस wall की बाद करें तो यह आपको मिल जाता है बहुत ही खुबसुर सा marvelous look में सरमाइका काम जी है यह सरमाइका है हमने यह marvelous look में design किया है यहां आपको मिलेगा profile LED lights बहुत ही खुबसुरत और बहुत ही प्यारा color combination दिया गया है then again इस से इड़ आपको wood का एक पैनल में देखने को मिल जाएगा और इस से इड़ आपको मिल जाएगा tv unit जैसा क्या आप देखने हैं नीचे drawl मिलेगा आपको उपर marvelous look में पूरा का पूरा आपको tv unit देखने को मिल जाता है तो यह आपने देखा आपका living area इस living area के अगर false ceiling की बात करें वो भी बहुत खुबसुरत और simple and subtle रखी गई है जोकि जितना simple होगा उतना classic look आता है तो यह बीच में आपने beautiful सा शैंडल ही आपको दिया है बहुत ही खुबसुरत दिजाइन है दो फैन हम आपको लगा के देने वाले है प्लस ceiling पे आपको LED lights और cob light combination भी देखने को मिल जाएगा बहुत ही खुबसुरत living area design यहां पे किया गया है seriously इतना unique design है बहुत ही amazing pattern आपको मिल जाता है एक्टम classy look दे रहा है और spacious भी है देन उसी के बाद इसी living area से attach आपको मिल जाएगा आपका common washroom जो इस side है बहुत जादा spacious रहने वाला है बहुत ही खुबसुर टाइल का यहां पे काम आपको मिलेगा flooring आपकी बुडन की रहेगी आप tiles दे सकते हैं पॉपर एक marble tiles का look दिया गया है बहुत खुबसुर लग रहा है cob light का काम किया गया है ventilation के लिए window और सारे की सारी fittings हम आपको अलड़ी करवा के देने वाले हैं तो यह आपको common washroom हो गया इसके बगल में ही आपको इस side आपका first bedroom मिल जाता है उस साइड आपके पास इतना अज़ादा space है कि आपके पास अगर इस्ट्रा बॉल्ड्रोब्स है Almira है आपके पास table लखी है तो आप अराम से लगा सकते हो और आम से फिटो जाएगा यह हमने king size का आपको बैट दे दिया और यह आपको front wall पे मिल जाता है कुल्टिंग का काम जैसा कि आप देख रहे हैं बहुत ही amazing color है gray dark gray color का बीच में आपको golden color की lining मिलेगी और दोनों साइड हमने सर्माइका काम सर्भा के आपको दे रखाए देन उसके बात अगर मैं fall ceiling की बात करें fall ceiling पर भी आपको बहुत ही प्यारा design देख्टर को मिलेगा जिससे कि मैंने पहले ही बताया था जितना simple हैगा उतना classy look आएगा तो यहां हमने LED light और cob light लगा के दिया है fan भी हम आपको प्लेस करके देने वाले हैं इसाइड आपको मिल जाएगी आपके split AC की वाइव भी तो यह आपको first bedroom हो गया अब मैं आपको दिखाना चाहती हूँ घर की ladies का सबसे अच्छा corner जो सबको पसंदा आता है आपका modular kitchen तो आइए देखते हैं आपका modular kitchen जो की seriously बहुत जादा spacious और beautiful तरीके से डिजाइन किया गया है लाइटिंग की बात करूँ बहुत जादा प्यारी है space आपको अच्छा खासा मिलने वाला है यहां आपको एक बहुत ही amazing color combination देखनी को मिलेगा जो की बहुत ही प्यारा लग रहा है जस्त सामने आपको यह सीलिंग पर लांप मिल जाता है जो की बहुत ही beautiful लग रहा है उसके नीचे एक sensor वाली आपको चिमनी देखने को मिलेगी और उसके side-side में आपको एक glass drawer देखने को मिलेगा जिसके विज़े से और भी जादा प्यारा लुक आ रहा है अगर आप देखोगे यहां हमने भर भर की cabinets आपको दिया है स्टार्टिंग में यह हमने sink आपको दे दिया है यहां पर बरतन दो सकते हो यह आपका पूरा का पूरा white color का slab area रहने वाला है switch wall वगरा सब हम आपको दे रहे हैं gas भी हम आपको दे रहे हैं already यह नीचे आपका slander के लिए space हो गया यह आपके बरतन वगरा रखने के लिए हमने बहुत सारे cabinets दे रखे हैं अगर आप देखे तो देन उसके बाद इधर हम आपको दे देते हैं pantry यह आपकी प्रॉपर बड़ी इसी पैंट्री रहने वाली है जो कि बहुत जादा beautiful और carry लग रही है तो यह आपकी pantry मिल जाती है बहुत जादा spacious यहाँ पे आपको मिलेगा बहुत जादा drawers बड़े-बड़े जो कि आपका राम से बड़े-बड़े समान इसली place हो जाएगा दन उसके बाद उपर आपको बहुत सारे cabinets मिल जाते हैं इससाइर आपको बहुती amazing और beautiful cabinets मिल रहे हैं दन उसके बाद यहाँ पे भी मिल जाता है और अगर आप lighting का काम देखोगे तो उपर हमने focus light का का काम कर रहा है नीचे भी हमने lights लगा रखी है जो profile LED lights होती है बहतरीन तरीके से design किया गया है प्लस color combination की बात करूं इंटीयर की बात करूं बहुत जादा amazing और प्यारी रखी गई है तो चलिए अब बाड़ी है आपके second bedroom देखने की जो कि इस से हैने वाला है बहुती amazing है attached washroom के साथ आपको यह room मिलेगा प्लस आपको यहाँ पे बहुती अच्छी चीज भी देखने को मिलेगी तो चलिए पहले हम देखते हैं आपका यह bed area तो यह आपको king size का bed मिल जाता है जिसके आप देख रहे है बहुती amazing king size का bed है फ्रेंट वाल के बात करूं again कुल्टिंग का काम किया गया है दोनों side sunmica का panel दिया गया है जिसके आप देख रहे है दन उसके बाद इधर आते हैं तो इससे आपको आपका attach washroom भी मिल जाता है तो कि again बहुत spacious है जी हां बहुती spacious है टाइस का टाइस भी बात करूं black and white color combination के साथ आपको मिलेगा pattern बहुती प्यारा है flooring आपको wooden के मिल जाएगी और उसके साथ साथ ventilation के लिए window भी है तो इससे spacious washroom आपको यहां पे मिल जाता है तो यह हो गया आपका attach washroom देन उसके बाद ventilation की बात आती है तो जाहित से बात है balcony और window ही आजाता है तो यह आपका बड़ा सा window हो गया अराम से आप उपर window AC प्लेस कर सकते हैं अपना यहां आपको बहुती बड़ा सा TV unit देखने को मिल जाएगा नीचे हमने आपको draw दिया है बहुत सारे open cells दिया है यह आपका हो गया space TV लगाने के लिए तो बहुती अमेजिंग और बड़ा सा TV unit हम आपको यहां पर दे देते हैं देन उसके बाद जो मैने पहले कहा था बहुती अमेजिंग चीज आपको मिलेगी जो है यह sliding door की almira जी हां बहुत अच्छा खासा space आपको यहां मिलने वाला है sliding door की almira है तो आज समझ सकते हैं यह कितना प्यारा space बहुत जादा बचाता है जस सामने आपको यहां पर मिल जाएगा बड़ा सा dressing area मुझे बहुत प्यारा जाएगा जाने से पर लेक आप फॉस से लिंग देख लेके तो यहां हमने फैन अल्रेडी प्रेस करके दिया है यहां आपको और प्लाइट का कॉमिनेशन देखने को मिल जाएगा साथ में बहुत ही प्यारा सा आपको एक design pattern देखने को मिलेगा बहुत ही जादा प्यारा आपको यह रूम का false ceiling भी जाता है तो यह हो गई आपके second bedroom अब बाड़ी है आपके last bedroom देखने की इसकी जिस्क बगल में आपको देखने को मिल जाता है तो आएगे देखते हैं आपका यह third bedroom भी जो कि seriously बहुत जादा आपको मिलने वाला है यह आपको king size का bed आपको मिल जाता है यहां पर आप देखते हैं मेरा favorite wall है यह जो कि पूरा gray color में आपको मिल जाता है बहुत ही प्यारा लग रहा है और बीच-बीच में आपको white color की lining भी देखने को मिल जाएगी और उसके साथ साथ अगर मैं इस मिल जाती है बहुत ही बड़ी अलमीरा मिल रही है आपको ventilation के लिए window है उपर window AC भी आपको लगाने के लिए space मिल जाता है और इधर आपकी balcony मिल जाती है seriously इतनी spacious balcony आपकी यहां मिल रही है कि आप ना यहां पर अराम से enjoy कर सकते हैं plus अगर बाहर की रोड की बात करूं बहुत आपको देखने को मिलने वाली है बहुत ही अच्छा लोकेशन आपको इस फ्लैट का देखने को मिल जाएगा बहुत ही प्यारा है यह आपका जो second bedroom था उसका window मिल जाता है आपको इस साइड तो यह आपकी balcony रहने वाली है जो कि again बहुत जादा spacious है उसके बाद अगर इस bedroom की बहुत जादा spacious और beautiful रहने वाली है मैंने पहले कहा था जितना simple होगा उतना classy look आएगा तो यहां हमने fan place करके दिया है LED लाइट और कोब लाइट समने लगा कि आपको दे रखा है दन उसके बाद आपको इस room में TV unit में बिल जाता है जो कि इस साइड रहने वाला है तो बहु बहुतिफुल से इंची जियर के साथ डिजाइन किया है तो आप जरूर कॉमेंट करें बताएगा कि आपको यह प्लाइट कैसा लगा और प्लस आपको इस फ्लाइट के अंदर और क्या एडिशन चीज़े चाहिए हम ट्राइ करेंगे कि वह चीज़े भी हम आपको लगवा क सकता है और आपको मिलेगा आपको 90% तक की फाइनस की फस्लीटी भी और उसके साथ साथ लेट अन का पाकिंग बहुती ब्यूटिफुल सा फ्रॉंट अलिवेशन चौड़ी रोड टू साइड उपन प्रॉप्रप्टी है बहुती बहतरीन और खुबसर फ्लैट आपको मिलन जिसे आने वाली वीडियो जल्दी से जल्दी आपको पता चल जाए और जल्दी से आप उस फ्लैट को भी बुक करा सकें